हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Shree Guru Academy में। मैं MANU VERMA आपका शुक्रिया हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आप देख रहे हैं इंडियाज़ नंबर वन शिक्षक भर्ती प्लेटफॉर्म Shree Guru Academy. दोस्तों यहां पर हम बात करते हैं सिर्फ और सिर्फ शिक्षक भर्ती की। दोस्तों आज का टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो है संस्कृत के माहेश्वर सूत्र। संस्कृत के माहेश्वर सूत्र दोस्तों क्या होता है, याद करते करते हम बड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं, फिर भी याद नहीं होते। लोग कहते हैं सर इसको हम रटते हैं ना, बिल्कुल रटते हैं, फिर भी तो याद नहीं होते, क्या किया जाए, कोई ट्रिक बताइए ना। अरे भाई आज मैं एक ऐसी ज़बरदस्त ट्रिक लेकर आया हूँ कि ज़िंदगी में आप कभी नहीं भूलेंगे माहेश्वर सूत्र को। आंखें बंद करके भी माहेश्वर सूत्र बता देंगे। मतलब कहने का मतलब ये होगा कि आपसे कोई भी पूछेगा कि माहेश्वर सूत्र बताइए, आप बड़े आराम से फटाक से माहेश्वर सूत्रों को बता देंगे। दोस्तों कैसे बताएंगे ट्रिक के द्वारा, अभी मैं आपको बताता हूं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, चैनल पे अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं ना, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी वाला जो बटन है उसको दबा दीजिए, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे ऐसी ही ज़बरदस्त वीडियो का। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और एक बात और, हाँ दोस्तों, मैं आपके लिए बताना चाहूँगा कि क्या होता है कि आप लोग कहते हो कि मुझे नोट्स चाहिए, पीडीएफ चाहिए, बुक्स चाहिए। अरे भाई टेलीग्राम चैनल है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहां से आपको बुक्स, नोट्स, पीडीएफ फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए क्या है कि हमारे यहाँ सारी चीज़ें फ्री है, शिक्षा हमेशा फ्री थी, है और रहेगी दोस्तों। कुछ लोगों ने उसको बिजनेस बना के रखा हुआ है, लेकिन हम उसे चलने नहीं देंगे, ठीक है। हम हमेशा फ्री ऑफ कॉस्ट ही रखेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों बात करते हैं संस्कृत के माहेश्वर सूत्रों की, तो थोड़ी सी हिस्ट्री जान लेते हैं कि यह है क्या। तो क्या हुआ, एक बार शंकर जी जो हैं, ये माहेश्वर सूत्र कहाँ से आए, तो शंकर जी के द्वारा ही आए हुए हैं। हिस्ट्री थोड़ा सा सुनिए कि जो माहेश्वर सूत्र थे, शंकर जी एक बार थोड़ा सा मतलब प्रसन्न हो गए थे, तो बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न हो गए थे, तो मतलब डांस कर रहे थे। अब ये चीज़ तो आप जानते हैं, कोई डांस कब करेगा, खुशी में करेगा ना। तो बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न थे तो वो डांस कर रहे थे। अब जो डांस कर रहे थे वो अपना डमरू डम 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 उसको बजा रहे थे। लेकिन दोस्तों सबको तो उसमें आवाज़ सुनाई दे रही थी डम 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 डम, लेकिन उसमें जो पाणिनि जी हैं ना, महर्षि पाणिनि जी, उनको हमारी sanskrit varnamala सुनाई दे गई, यानी कि उनको maheshwar sutra सुनाई दे गए। चौदह माहेश्वर सूत्र उन्होंने उसी की उसी की आवाज़ पर उन्होंने उनको बना दिया। अब दोस्तों ये कहा जाता है कि अरे आप तो मतलब पता नहीं कुछ भी कहीं से भी बोल देते हो, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। ये एक क्या है, ये एकदम तथ्यपरक बात है, एकदम तथ्यों के साथ है कि आप ये जो सूत्र लिखा हुआ है, ये वाला सूत्र, आप इसको ध्यान रखिए, इसी के थ्रू ये सारी चीज़ें हैं। क्या है सूत्र? नृत्तावसाने नटराज राजो ननाद ढक्काम नभ पंचवारम उद्धरतु कामा सनकादि सिद्धान एतर् द्विमर्शे शिव सूत्र जालम। ये वाला सूत्र आप याद रखिए, इस सूत्र से ये माहेश्वर सूत्र निकले हैं। अब दोस्तों माहेश्वर सूत्रों की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले याद रखना चाहिए कि मतलब किसके द्वारा आए थे, तो ये आपके आए हुए हैं, शिव जी ने जब डमरू बजाया था उसके बाद ये निकले थे। और किसने लिखे थे, तो आप कहोगे महर्षि पाणिनि जी। ये आपको दिख रहे हैं, ये महर्षि पाणिनि जी हैं, इन्होंने इसको लिखा हुआ था। संख्या कितनी थी दोस्तों, कई मर्तबा ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनकी संख्या कितनी है, तो चौदह माहेश्वर सूत्र हैं और इनके रचनाकार कौन है, पाणिनि जी हैं। अब दोस्तों इनको एक बार पढ़ लेते हैं, उसके बाद में ट्रिक देखते हैं। तो अगर हम इनके लिए देखते हैं तो क्या है, अयुण रिलिक अयोग अयोच, अयुण रिलिक अयोग अयोच, हयवरट लण यम गणनम झवया गणदस जब गणदस, खफ छठत चटतव कपय ससर हल। ये दोस्तों इतने हैं। अब इनमें थोड़ा सा दोस्तों यहाँ पर हम देख लेते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि अयुण रिलिक अयोंग अयोच, अयुण रिलिक अयोंग अयोच। अब ये क्या है दोस्तों, ये आप देख रहे हैं। अब एक चीज़ इसमें ध्यान रखिए दोस्तों, जो अंतिम वर्ण होता है, अंतिम वर्ण यानी कि ये वाला, ये वाला, ये वाला, ये वाला, यानी कि प्रत्येक जो माहेश्वर सूत्र है उसका जो अंतिम वर्ण होता है दोस्तों, तो अंतिम वर्ण की इत संज्ञा हो जाती है। क्या हो जाती है दोस्तों, इत संज्ञा हो जाती है। क्वेश्चन ये भी कई मर्तबा आया हुआ है कि जो मतलब चौदह माहेश्वर सूत्र हैं उनमें किस वर्ण की किस वर्ण की इत संज्ञा हो जाती है, तो आप क्या कहोगे कि जो अंतिम वर्ण होता है उसकी इत संज्ञा हो जाती है। दोस्तों इत संज्ञा का मतलब ये होता है कि वो जो अंतिम वर्ण होता है ना, वो क्या हो जाता है, गायब हो जाता है। आप समझते हैं गायब तो आप समझ रहे होंगे दोस्तों कि मतलब हट जाता है, उसका कोई महत्व नहीं है, उसको बनाने के लिए लिखा हुआ है। लेकिन दोस्तों क्वेश्चन ये आता है कि ये जब कोई महत्व ही नहीं है तो इसको क्यों ऐसे बोला गया। अब दोस्तों उसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा कि वो ऐसे क्यों बोला गया। अब जैसे अयुण है तो अयुण को हम क्या बोल सकते हैं, अयुण को हम अण बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, अण। चार लेटर इसमें हो गए, यानी कि चार वर्णों का क्या कर दिया हमने, मेल कर दिया। किसमें, अण में। अण के अंदर चार वर्ण आगे छोटी सी चीज में, तो संक्षिप्त तरीके से इसको लिख सकते हैं, इसीलिए इनको बनाया गया था, इसीलिए इनको लिखा गया था। तो ध्यान रखिए अयुण रिलिक अयोग अयोच, ये चार आपको दिख रहे होंगे। तो इनमें क्या है, इनमें आपके अच हैं। अच में क्वेश्चन ये भी कई मर्तबा आया हुआ है कि अच क्या होता है, तो अच में होता है स्वर। जो स्वर होते हैं संस्कृत में उनको अच बोला जाता है। अच क्यों बोला जाता है, ये आपको पहला वाला अच आ दिख रहा होगा, ये आपको पहला अक्षर आ दिख रहा है, अंतिम अक्षर चा दिख रहा है, इसके बीच में जितने भी आएंगे वो अच हो जाएंगे, यानी कि जितने भी हैं वो क्या हैं, स्वर हैं, इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, इस प्रत्याहार को अच बोलते हैं दोस्तों। तो ध्यान रखेंगे, एक क्वेश्चन तो आपका यही हो गया। अब दूसरी चीज़, इन सबको हटाते हुए चलेंगे क्योंकि ये सब क्या हैं, ये अंतिम वर्ण हैं, इनकी इत संज्ञा हो जाती है। तो ध्यान रखेंगे ये सब क्या है, अच है, यानी कि स्वर है। फिर क्या था, हय वरट लण यम गणनम झवय गणदस जब गणदस खफत चटतब चटतब कपय ससर हल, ये इतने चौदह हैं दोस्तों। अब यहाँ पर ये चीज़ मैंने बता ही दी है कि अंतिम वर्ण की इत संज्ञा हो जाती है, मतलब लोप हो जाता है, वो चीज़ गायब हो जाता है अंतिम वर्ण। दूसरी चीज़ ये आती है कि हा वर्ण जो है वो दो बार आता है। क्वेश्चन ये आता है इसमें कौन सा वर्ण दो बार आता है दोस्तों, तो हा वर्ण जो है वह दो बार आता है, हा वर्ण दो बार आता है दोस्तों। अब आते हैं दोस्तों ट्रिक पर। अब ट्रिक दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो, मैं आपको दोबारा से दिखा दूंगा, लेकिन ट्रिक को मैं आपको यहीं से दिखाते हुए चलता हूँ। ट्रिक क्या है दोस्तों, कुछ भी ट्रिक नहीं है, बहुत ही सिंपल ट्रिक है, माइंड में एकदम सेट करने वाली ट्रिक है। ट्रिक देख लीजिए। अब सबसे पहले दोस्तों क्या है कि आपको क्या लिखना है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि पहला maheshwar sutra, दूसरा maheshwar sutra, तीसरा maheshwar sutra, चौथा maheshwar sutra, कितने? चार maheshwar sutra दोस्तों जो हैं इनमें क्या होते हैं, स्वर होते हैं दोस्तों। क्या होता है, स्वर होते हैं। सबसे पहले क्या आएगा, स्वर आएगा, यानी कि अयुण, रेलिक, अयोंग, अयोच, ये क्या है, ये स्वर हैं, यानी कि चार माहेश्वर सूत्रों में स्वर दिए गए हैं। स्टार्टिंग के चार माहेश्वर सूत्रों में स्वर दिए गए हैं। फिर आगे बढ़ते हैं दोस्तों, उसके बाद में क्या आता है, उसके बाद में आता है हयबरट, हयबरट लण, हयबरट लण, यानी कि आपका पांचवा, सॉरी पांचवा और छठा maheshwar sutra, पांचवा और छठा maheshwar sutra जो है उसके बाद में क्या आता है दोस्तों, आपके ये आते हैं हया बरट, यानी कि या व राला। अब यहाँ पर ये ध्यान रखेंगे दोस्तों, ये वाला जो हा है ना, इस ये मतलब ये एक्स्ट्रा दिया हुआ है, ये आपका, इसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि हा वर्ण दो बार आता है ना, मैंने आपको बताया था ऊपर, तो यहाँ पर इसका कोई भी महत्व नहीं है, यहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ या व रा ला है, इसको आप ध्यान रखिए दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हयवरट लण, यानी कि फिर क्या आ गया आपके अंतस्थ व्यंजन आ गए, जो अर्धस्वर भी बोले जाते हैं, जिन्हें अर्धस्वर बोला जाता है वो आपके आते हैं। तो सबसे पहले क्या आया था दोस्तों, स्वर आए थे, किसमें, maheshwar sutra कौन कौन सा था, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी कि चार माहेश्वर सूत्रों में आपका क्या आया था, स्वर आए थे। अब स्वर के बाद में क्या आता है, तो अर्धस्वर आता है, यानी कि पाँच और छः, यानी कि आपका maheshwar sutra नंबर पाँच और छः में आपका अर्धस्वर यानी कि ये आ जाते हैं, ठीक है, या वर अला, ठीक है। अब उसके बाद में दोस्तों बात करते हैं, यहाँ पर देखिए फिर क्या आता है, ये आपको दिख रहा होगा यम गणनम, यम गणनम। अब लास्ट अक्षर तो मैंने बता ही दिया, इसका इत संज्ञा हो जाती है, मतलब इसका लोप हो जाता है। यम गणनम दोस्तों ये क्या होता है, यम, यम गणनम, ये क्या है दोस्तों आपका, ये आपका यही आपका अंतिम वर्ण है, यानी कि पंचमा अक्षर है। कौन सा अक्षर है दोस्तों? पांचवा अक्षर है ये वाला। आपको देख सकते हो आपकी जो वर्णमाला होती है उसमें पांचवा अक्षर है। तो यहाँ पर देख लीजिए, सबसे पहले हमारे स्वर थे, स्वर के बाद में क्या आया हमारा दोस्तों, स्वर के बाद में हमारा क्या आया था, तो आप कहोगे अंतस्थ व्यंजन आए थे। अंतस्थ व्यंजन के बाद में क्या आया, तो पांचवा अक्षर आया, यानी कि पंचमा अक्षर आया। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं झवाया घड़ दस, झवाया गढ़ दस। अब झा झा आप देख सकते हो, चा छा जा झा, झा कौन सा अक्षर है दोस्तों, तो चौथा कौन सा अक्षर है, तो दोस्तों चौथा अक्षर है, चौथा, यानी कि जो हमारी वर्णमाला होती है उसमें चौथा अक्षर है कौन सा, झा। तो झा भा घ ड़ ध स, यानी कि झ व घ ड़, झा भ घ ड ध, ये आपके पांच अक्षर जो हैं ये आपके कौन से हैं, चौथे अक्षर होते हैं आपकी वर्णमाला में, चतुर्थ अक्षर हैं ये। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हो सबसे पहले कौन सा आया, तो पांचवा अक्षर आया, फिर चौथा अक्षर आया। अब यहाँ पर देख सकते हो उसके बाद में क्या आ सकता है, तो, तो ये तीसरा अक्षर आना चाहिए, सीधी सी बात है। तो यहाँ पे फिर आपका तीसरा अक्षर आता है। अब जब तीसरा आ गया तो आप यहाँ पर देख रहे हो पहले जब पांचवा आ गया, उसके बाद में चौथा अक्षर आया, उसके बाद में तीसरा आ गया, तो अब क्या आना चाहिए, तो आप कहो भाई दूसरा अक्षर आना चाहिए। सीधी सी बात है यार, बताने की जरूरत ही नहीं है, दूसरा अक्षर आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हो खा फा छा ठा था, यहाँ पर आप देख सकते हो ये क्या है, ये आपका दूसरा अक्षर आया। और जब दूसरा आ गया तो उसके बाद में क्या आना चाहिए दोस्तों, तो आप फटाक से कह दो फिर पहला ही अक्षर आना चाहिए। अवरोही क्रम चल रहा है सीधे से, तो आप देख सकते हो चा ट ता क प, ये आप देख सकते हो ये आपका क्या पहला अक्षर आ गया। तो कितना सिंपल है ना दोस्तों, एकदम से क्रम वाइज है। संस्कृत बहुत ही अच्छी लैंग्वेज है और बहुत ही साइंटिफिक लैंग्वेज है, सारी चीज़ें एक, एकदम से क्रम में चलती हैं। अब यहाँ पर देख सकते हो जब आपका ये हो गया तो क्या आता है, सा सा सर हल, सा सर हल, यानी कि क्या आया आपका, फिर ऊष्म व्यंजन आता है। तो यही ट्रिक है दोस्तों, कितनी सिंपल ट्रिक है, इससे ज़्यादा सिंपल क्या होगा बताओ। सबसे पहले स्वर आएगा, स्वर के बाद में अर्धस्वर आएगा, अर्धस्वर के बाद में कौन सा आएगा, पंचमाक्षर आएगा, पंचमाक्षर के बाद चौथा अक्षर, फिर तीसरा अक्षर, फिर दूसरा अक्षर, फिर प-, आपका पहला अक्षर, और उसके बाद में क्या आएगा, ऊष्म व्यंजन आ जाएगा, सा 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 ह, बस खत्म दोस्तों। इससे सिंपल बताओ क्या मिलेगा दोस्तों, बहुत ही सिंपल है, आप इससे ज़्यादा सिंपल मिल ही नहीं सकता पूरी दुनिया में दोस्तों, बहुत ही सिंपल है। आपको ट्रिक कैसी लगी दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बता दीजिए, और अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना तो बनता है ना दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अपने दोस्तों से भाइयों से कहिए कि यहाँ पर आइए, आपको अच्छी चीज़, अरे भाई जब आपको अच्छी चीज़ जहाँ पर मिलती है वहाँ पर जाइए ना, किसी के पीछे मत मदिए। अगर मैं आपको अच्छा मैटर प्रोवाइड कर रहा हूँ तो आप मेरे साथ रहिए, अगर मुझसे बेटर कोई प्रोवाइड करा रहा है तो आप उसके साथ जाइए। मैं आपसे ये नहीं कहता, लेकिन दोस्तों यहाँ पर मैं बात करता हूँ Shree Guru Academy के साथ MANU VERMA बात करता है सिर्फ और सिर्फ शिक्षक भर्ती की। तो यहाँ पर आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है दोस्तों। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, वंदे मातरम, जय हिंद।